किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे अमरूद की टॉप पाँच वैरायटियों के बारे में, अमरूद की टॉप पाँच किस्मों के बारे में। इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि अमरूद के जो पौधे हैं, इन्हें आप किस समय से किस समय तक लगा सकते हैं, इन्हें लगाने के लिए इनका जो गड्ढा होगा उसकी लंबाई, चौड़ाई और गहराई कितनी होनी चाहिए, और किसान भाइयों इनका जो फल है, एक फल का कितना वजन निकल करके आता है, एक पौधे से आप कितना फल प्राप्त कर सकते हैं। जिन टॉप पाँच वैरायटी के बारे में बताया जाएगा, ये लगभग बहुत ही अच्छी और बहुत ही शानदार वैरायटियां हैं। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली जो हमारी वैरायटी है वो है ताइवान पिंक गुआवा। किसान भाई, ये एक बहुत ही अच्छी और बहुत ही शानदार किस्म है। इसकी जो रोपाई है, इसकी जो पौधे हैं, ये किसान भाई बहुत तेज़ी के साथ लगा रहे हैं, क्योंकि ये एक अच्छी और नामी किस्म हो चुकी है और बहुत अच्छा उत्पादन किसान भाई निकाल करके आपको दे सकती है। बात कर लेते हैं इस किस्म के पौधे के, तो इसके पौधे की जो ऊंचाई होती है ये मध्यम ऊंचाई होती है और काफ़ी फैलने वाले ये पौधे होते हैं। शाखाएं बहुत अधिक निकलती हैं, अतः फल जो है इसके ऊपर काफ़ी अच्छी तरीके से बन करके आते हैं। इसके जो फल होते हैं ये बड़े आकार के होते हैं और अंडाकार और हल्की खुरदरी सतह वाले होते हैं। छिलका नीले नी, मतलब हरे रंग का होता है, गुदा सफ़ेद और खटास युक्त मीठा मीठा सा हल्का सा ये लगता है और बहुत ही शानदार किसान भाई ये किस्म है। यदि बात की जाए इसके प्रतिफल वजन की, तो लगभग इसके एक एक अमरूद से आपको 200 से लेकर 250 ग्राम वजन तक का इसका एक अमरूद आपको निकाल करके दे सकता है। इस तरीके से किसान भाई काफ़ी अच्छी ये किस्म है। बात करें एक पौधे से लगभग फल प्राप्त की, तो एक पौधे से आप लगभग 60 से लेकर 70 किलोग्राम तक फल प्राप्त कर सकते हैं। बात करते हैं किसान भाई हम अपनी दूसरी किस्म, तो दूसरी किस्म हमारी लखनऊ 49 यानी कि लखनऊ उनचास, इसे आप सरदार के नाम से भी ये मार्केट में आपको मिल जाएगी। इस किस्म के जो पेड़ होते हैं वो मध्यम ऊंचाई के होते हैं, फलने वाले होते हैं, पत्तियां चौड़ी तथा अधिक शाखाओं वाले होते हैं। फल मध्यम से बड़े, गोल, अंडाकार और खुरदरी सतह वाले पीले रंग के होते हैं। इनका जो गूदा होता है वह काफ़ी मुलायम होता है और अंदर से किसान भाई सफ़ेद स्वाद जो होता है इनका हल्का सा खटास लिए हुए और मीठा भरा होता है। इसकी गंध व स्वाद उत्तम पाया जाता है, उत्तम माना जाता है। इसकी भंडारण क्षमता अन्य जातियों की तुलना में बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और इसमें उकटा रोग का प्रकोप अपेक्षाकृत काफ़ी ज़्यादा कम होता है। इस किस्म के पौधे से किसान भाइयों आप 50 से लेकर 60 किलोग्राम प्रति वृक्ष फल प्राप्त कर सकते हैं। बात कर लेते हैं किसान भाई हम अपनी तीसरी किस्म की, तो तीसरी जो हमारी किस्म है वो है श्वेता। तो यह केंद्रीय उद्यम बागवानी संस्थान लखनऊ द्वारा विकसित की गई एक किस्म है। यह किस्म भी बहुत ही शानदार है। इसके फल बड़े होते हैं, गोल होते हैं, श्वेत और आभा युक्त होते हैं। फल कम बीज वाले होते हैं तथा मुलायम और सफ़ेद गुदा युक्त होते हैं। इसके फल जो हैं, फल जो होते हैं वो लगभग एक पौधे मतलब एक फल का जो वजन होता है किसान भाइयों वो 100 ग्राम से लेकर के 200 ग्राम के आसपास तक का होता है। बात करते हैं किसान भाई हम अपनी अगली किस्म, तो अगली किस्म है हमारी किसान भाइयों बेहट कोकोनट। ये भी एक बहुत ही अच्छी और शानदार किस्म है किसान भाइयों। यह किस्म उत्तर प्रदेश के सहारनपुर ज़िले में बेहद ज़्यादा प्रचलित में है और इसकी जो किस्में हैं, ये इसकी जो वैरायटी है ये बहुत ज़्यादा है सहारनपुर के आसपास में लगाई जाए। इस किस्म के पेड़ के पेड़ जो होते हैं ये मध्यम ऊंचे और फैलने वाले होते हैं, शाखाएं बहुत ही अधिक निकलती हैं, अतः फल जो है इसके ऊपर बहुत अच्छी तरीके से और बहुत तेज़ी के साथ फैलना शुरू हो जाता है। इसके फल जो होते हैं अंडाकार और गोल आकृति वाले हल्के हल्के से खुरदरे होते हैं। इसका जो छिलका होता है वह हरे नीले रंग का होता है। इसका जो गूदा होता है सफ़ेद और खटास युक्त हल्का सा मीठा होता है। इस तरीके से किसान ये टोटल ये चार वैरायटी हमारी हो जाती हैं। अगली किस्म है किसान भाई वो हमारी एल फोर्टी नाइन। किसान भाई ये भी एक बहुत ही अच्छी और बहुत ही शानदार किस्म है। यदि इस किस्म के पौधे की बात की जाए तो इसका पौधा काफ़ी बड़ा होता है और काफ़ी शाखाओं युक्त रहता है। यदि इसके एक पौधे की पौधे के एक अमरूद की बात की जाए तो एक अमरूद के अंदर किसान भाइयों आपको लगभग डेढ़ सौ से लेकर ढाई सौ ग्राम तक वजन निकाला जा सकता है और इसके एक पौधे से आप सत्तर से लेकर अस्सी किलोग्राम तक वजन निकाल सकते हैं। काफ़ी अच्छी किसान भाई ये वैरायटी है। यदि इन सभी वैरायटियों में बात की जाए कि सबसे अच्छी वैरायटी कौन सी है तो आप ताइवान पिंक गुआवा की रोपाई कर सकते हैं या फिर एल फोर्टी नाइन की कर सकते हैं, जो सबसे अच्छी किस्म है। ये दोनों किस्मों को मैं ज़्यादा आपके लिए बताना चाहूँगा कि इन दोनों में से किसी एक किस्म का यदि आप चयन करते हैं तो काफ़ी अच्छा उत्पादन किसान भाई आप निकाल सकते हैं।